जय श्री राम मित्रों, BABA KA AASHIRWAD SPM channel पर आप सभी का स्वागत है। दीपक में बनने वाले अलग अलग प्रकार के फूलों में आज आपके सामने है चंद्राकार में बना हुआ दीपक का ये फूल। आप जानते हैं माँ चंद्रघंटा भी चंद्र को अपने मस्तक पर धारण किए हुए हैं और भगवान भोलेनाथ भी अपने शीश पर चंद्र को धारण किए हुए हैं। तो ये जो चंद्र का फूल बनता है दीपक में, तो इसका क्या अर्थ है आप जान लें। जब भी दीपक में बनता है फूल तो आपके जीवन में भगवान ने आपको और आपकी भक्ति को स्वीकार करके ये संकेत आपको दिखाया है। इस संकेत के प्राप्ति पर आपको ये मान लेना चाहिए कि भगवान आपकी भक्ति से अति प्रसन्न हैं। और कटार यदि प्रदर्शित होती है, इस देखिए इस दीपक के फूल में किस प्रकार से भगवान एक छोटे से बच्चे के रूप में अर्धचंद्राकार चंद्र के ऊपर विश्राम कर रहे हैं। ध्यान से देखिए, आपको प्रत्यक्ष दर्शन होंगे कि भगवान भोलेनाथ किस प्रकार से बाल रूप में चंद्र के ऊपर विराजमान होकर कैसे सो रहे हैं। यह है हृदय के आकार की आकृति। अनेक प्रकार की आकृतियां आपको दिखाई जाती हैं। देखिए डमरू की आकृति है। भगवान भोलेनाथ जब भी प्रसन्न होते हैं तो उनके भक्तों के दीपक में यह डमरू की आकृति जरूर दिखाई देती है। और ये है रुद्राक्ष। आप देख लीजिए भगवान भोलेनाथ की इतनी प्रगाढ़ और नाथों की जो भक्ति करते हैं उनके दीपक में ये रुद्राक्ष प्रत्यक्ष रूप से प्रकट हो जाता है। और ये जो लहराना है, इस लहराने के ऊपर भी हमारी एक अन्य वीडियो है कि जब आप किसी देवस्थान पर जाते हैं या अपने घर में दीपक प्रज्वलित करते हैं और दीपक इस प्रकार से बिना किसी हवा के लगे, बिना किसी पवन के आए, वहाँ पर इस प्रकार से यदि लहराता है तो इसका साक्षात यही मतलब है कि वो आपके इष्ट देव, आराध्य देव वहाँ पर उपस्थित हो चुके हैं और आपको आशीर्वाद दे रहे हैं। अब आपके जीवन के अंदर वही सभी मंगल कार्य होने वाले हैं जिनके लिए आपने आराधना की है, चाहे वह आध्यात्मिक उन्नतियां हैं, चाहे वह आपकी दिव्य दृष्टि खुलने की ओर अग्रसर है, या आप कोई सवारी चाहते हैं, या आप अपनी समस्याओं या रोगों के निदान के लिए भक्ति करते हैं। आपके अलग-अलग प्रकार से जो आप मनोरथ भगवान के सामने रखते हैं उनको पूरा करने के संकेत के रूप में भगवान आपको अलग-अलग प्रकार से अपने संकेत देते हैं। कभी हृदय की आकृति बनाकर कहते हैं कि मैंने अपने हृदय से तुम्हारी भक्ति को स्वीकार किया है। तो हम आने वाली वीडियोस में भी आपके लिए इस प्रकार के अनेक दीपक के अंदर बनने वाले फूल से संबंधित वीडियो लाते रहेंगे या आपकी समस्याओं से संबंधित अगली वीडियो जरूर लेकर आएंगे। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो शेयर जरूर करें और इस प्रकार के बनने वाले अलग-अलग प्रकार के दीपक के फूलों को हम लाते रहेंगे। शनिवार और रविवार को दरबार भी लगता है रोहतक हरियाणा में। उसके लिए आप अलग वीडियो में दिए गए फ़ोन पर संपर्क कर सकते हैं। इंस्टा आईडी BABA KA AASHIRWAD से भी जुड़ सकते हैं। जयकारा जरूर लगाएं कमेंट बॉक्स।